हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर लो और बेल के आइकन को भी प्रेस कर लो, ताकि हम जब भी कोई नया वीडियो डाले, उसकी नोटिफिकेशन आपके मोबाइल में मिल जाए और सबसे पहले आप हमारे वीडियो देख पाओ। तो दोस्तों, नृत्य प्रतियोगिता प्रदर्शनों के साथ शुरू होती है। यह यात्रा झनक और रुद्र के लिए भी महत्वपूर्ण है। रुद्र झनक को अपना सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने के लिए प्रेरित करता है। वह कहता है कि उसे कड़ी मेहनत करनी है और परिणामों के बारे में नहीं सोचना है। आदित्य कपूर भी जज के रूप में इस कार्यक्रम में शामिल होते हैं। आदित्य की एंट्री के साथ आने वाले ट्रैक में एक दिलचस्प मोड़ आता है। यहाँ तक कि सेमीफाइनल राउंड में अर्शी की एंट्री भी देखने को मिलेगी। रुद्र झनक का समर्थन करता है, लेकिन क्या वह अनिरुद्ध और अर्शी के मुंबई में डांस इवेंट के लिए आने से मजबूत रहेगी? झनक का अर्शी से आमना सामना होगा। क्या वह अर्शी से मुकाबला करेगी या उसकी खुशी के लिए अपने करियर का बलिदान देगी? शो में आज बृजभूषण ने झनक के प्रदर्शन को खराब करने के लिए शाइना को काम पर रखा है। वह नहीं चाहता कि झनक प्रतियोगिता जीते। वह नहीं जानता कि शाइना क्या योजना बना रही है। शाइना कहती है कि उसके दिमाग में कई योजनाएं हैं और वह उनमें से एक पर फैसला करेगी। वह ज्यादा कुछ नहीं बताती। वह झनक से अपना बदला लेना चाहती है। वह झनक की इज्जत बर्बाद करने के लिए उसके कपड़ों में गड़बड़ी की योजना बनाती है। अनिरुद्ध अर्शी को डांस प्रतियोगिता में भाग लेने के लिए खुद को तैयार करने के लिए मना लेता है, क्योंकि यह उसका आत्मविश्वास बढ़ाने का एकमात्र तरीका है। वह हर्षी की निराशाजनक बातों से थक चुका है और चाहता है कि वह जल्द ही अपने पैरों पर खड़ी हो जाए। अर्शी उसके अनुरोध पर सहमत हो जाती है, हालांकि उसे दुख होता है कि वह उससे प्यार नहीं करता। झनक शाइना की बुराई का निशाना बन जाती है। उसे अपने खिलाफ हो रही बड़ी साजिश के बारे में पता नहीं है। झनक खराब ड्रेस पहनकर स्टेज पर परफॉर्म करती है। जब उसकी ड्रेस परफॉर्मेंस के दौरान फट जाती है तो उसे बहुत अपमान सहना पड़ता है। झनक स्टेज पर जम जाती है। वह डांस परफॉर्मेंस कैसे जारी रखेगी और जीत की ओर कैसे बढ़ेगी? क्या रुद्र उसकी मदद करने आएगा या आदित्य स्टेज पर आकर झनक की जिंदगी में वापस आएगा? झनक के बारे में सबसे तेज अपडेट के लिए टुडे Tainment पर बने रहें।